एक मंचले सिर्फिरे की हरकतों से पूरे मुहले की महिलाएं परिशान है मंचला महिलाओं और लड़कियों को देखकर असलील गाने लगाता है इतना ही नहीं पर्चियों पर असलील चित्र बनाकर मुहले की महिलाओं के नाम लिखकर उनके घरों में फेक देता है यह घटना उर्वाई गेट बहोडापुर की है सिर्फ फिरा दिव्यांग है लेकिन हरकतों से बाज नहीं आ रहा है परिसान छेतरी लोगों ने मामले की सिकायत पुलिस अपसरोसी की है पर यहां भी उन्हें न्याय नहीं मिल रहा है पीडित परिवार का कहना है कि वह तीसरी बार जन सुनवाई में सिकायत कर रहे है पुलिस अपसरों ने मामले की जाच का आस्वासन दिया है सहर के बहोडा पुरिस्थित उर्वाई गेट के नजदीक रहने वाला एक युवक मुकेश से इस्थानिये लोग खास कर महिलाएं परिशान है लोगों का कहना है कि एक पैर से दिव्यांग युवक छेतरी की महिलाओं को देखकर असलील गाने गाता है और भद्ने इशारे करता है किसी के भी घर में कोई असलील फोटो या तस्वीर भी फेंक देता है पिछने दो साल से युवक की हरकत ज़्यादा बढ़ गई है नवंबर 2021 में भी इस्थानिये लोगों ने युवक मुकेश कुश्वाहा के खिलाफ एस्पी को ग्यापन देकर सिकायत दर्च कराई थी तो पुलिस ने उसके खिलाफ मुकदमा दर्च किया था उसे कुछ दिन जेल में भी गुजारने पड़े थे लेकिन कुछ दिन बाद वे जेल से छूट कर आ गया और फिर वही पुरानी हरकतों पर उतराया सिर्फिरे मुकेश के कारण घर की महिलाएं बाहर नहीं निकल पाती है वे पर्चियों पर असलील चित्र बनाकर उन पर घर की महिलाओं के नाम निकता है इन पर्चियों को वह घरों में फेकता है जिससे महिलाओं को बेजिती सी लगती है लोगों ने बताया कि सिर्फ फिरे जनवरी दो हजार पाइस में भी सिकायत पुलिस अधिक्छक से की थी लेकिन पुलिस ने अभी तक कोई कारिवाही नहीं की है पुलिस थाना बहोड़ापुर में कई बार मुकेश कुशवाह के खिलाफ इस्थानिये लोगों ने आवेदन दिये है मुकेश को इस बात का गुमान है कि वह दिव्यांग है और जल्दी कोट के जरीए जेल से छूट जाता है इसनिये वह कुछ भी करेगा तो दिव्यांग की आड में उसकी हरकते छुप जाएंगी खास बात ये है कि इस्थानिये लोगों ने जब उसके खिलाफ आवेदन दिया तो वहां मुकेश कुशवा भी पहुँच गया था लेकिन पुलीस अफसरों ने जब उसके खिलाफ कारिवाई करने का मन बना लिया और अधी नस्तों को दिशा निर्देश दिये तो वह एस्थी कारियाले से जल्दी जल्दी कदम बढ़ाता हुआ गायब हो गया इस मामने में ASP सहर अभिनव चौकसे का कहना है कि आरोपी के खिलाप कारिवाई की जाएगी संबंदित थाना को जाच के लिए कहा है और इस तरह से मनलब और हम लोग एक अरजन सुडिल काष्ट में आते हैं तो हम लोगों जातिगत गाली देना उल्टी सिदी गाली देना और मनलब जो है महिलाय बचारी इतनी परिशान की कुछ कह नहीं सकते हम उल्टी सिदी परचियां लग लखे उस पर गंदे चितर बनाकर गरवा फेकना काई खिड़की में डालना बकाइदा नाम लखकर यह पूरी शिकायत गिरवाई बावड़ापूर ठाने की आई थी इसमें एक व्यक्ति है जो कि पूरे छेतर में महिलाओं को बड़ा परशान कर रहा है इसमें पहले भी पुलिस काईमी कर चुकी है पर क्योंकि अभी वह जेल से जमानत पर आया है तो यह शिकायत ने फिर से आई है इसे आज शंग्यान में लिया जाएगा पुलिस अधिक चक्साब से भी मैंने इसमें परच्छा करी है साहब का भी कहना है कि इसमें हम पड़ी से कड़ी कारवाई करें